आजादी के 75 साल देशभक्ति भरे गीतों की गूंज के साथ मध्य ब्लॉक के कांग्रेसियों ने लहराया तिरंगा। पूरे शान के साथ पद यात्रा करते हुए दिया देश प्रेम का संदेश।
दुर्ग प्रदेश कांग्रेस कमेटी के निर्देश पर गौरव यात्रा के दूसरे दिन मध्य ब्लॉक कांग्रेस कमेटी की अगुवाई में राम मंदिर से पदयात्रा प्रारंभ की गई। ऐ मेरे वतन के लोगों, जरा याद करो कुर्बानी और मेरा रंग दे बसंती चोला जैसे देशभक्ति भरे गीतों और रामधुन के साथ पदयात्रा करते हुए कांग्रेस नेताओं ने स्वतंत्रता आंदोलन को याद किया। आज़ादी की 75 वर्ष पूरे होने पर हीरक महोत्सव मनाते हुए विधायक अरुण वोरा ने देश की आज़ादी में कांग्रेस के योगदान को याद किया। साथ ही वोरा ने भाजपा पर भी निशाना साधते हुए तल्ख अंदाज में कहा कि देश की आज़ादी में जिनका कोई योगदान नहीं रहा, आज वे सत्ता हासिल कर देश की संपत्ति को बेच रहे हैं। देश की आज़ादी दिलाने वाली कांग्रेस पार्टी ही देश को विकास के पथ पर आगे बढ़ा सकती है। इसी कड़ी में कांग्रेस संगठन के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने राजीव भवन में राम मंदिर पूजा कर बाबा अब्दुल रहमान शाह काबुली की दरगाह में दुआ मांगकर शहर के अन्य जगहों से होते हुए वापस राजीव भवन पहुँची। वहीं विधायक वोरा के नेतृत्व में कांग्रेसी उत्साह और जोश के साथ तिरंगा लहराते हुए पदयात्रा के दौरान देश के अमर बलिदानियों को याद कर देशभक्ति नारे लगाते रहे। करीब तीन घंटे तक पदयात्रा के बाद राजीव भवन में पदयात्रा समाप्त हुई। इस अवसर पर बड़ी संख्या में लोग शामिल रहे। पदयात्रा के दौरान सभी धार्मिक स्थलों पर पूजा अर्चना की गई। देश को आजाद कराने में कांग्रेस के योगदान को याद दिलाने वाले पॉम्पलेट पोस्टर का वितरण भी यहां पर किया गया। गौरव यात्रा में महिला कांग्रेस की अध्यक्षा कन्या ढीमर, संदीप वोरा, अजय मिश्रा, पाशी अली सहित अन्य लोग उपस्थित रहे। ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।